नमस्कार, मैं हूं दिव्यांशी डोसी और आप देख रहे हैं एसडब्ल्यूबी हिंदी। स्वागत है आप सभी का आज के हमारे इस खास कार्यक्रम में। चीन से लीक की गई ईमेल से ये साबित होता है कि संयुक्त राष्ट्र के खंडन के विपरीत संयुक्त राष्ट्र के मानवाधिकार अधिकारियों ने वास्तव में बीजिंग में कम्युनिस्ट शासन को चीनी असंतुष्टों के नाम दिए हैं। ये लीक हुए दस्तावेजों से प्रतीत होता है कि चीनी असंतुष्टों के नाम तानाशाही को सौंपने की प्रथा में सभी शामिल थे। विल्स लब्लोअर ने the epoch times को जानकारी दी कि संयुक्त राष्ट्र के इनकार के बावजूद यह आज भी जारी है। जानिए पूरी रिपोर्ट सिर्फ एसडब्ल्यूबी न्यूज पर।
संयुक्त राष्ट्र के गतिविधियों में हिस्सा लेने वाले उइगुर कार्यकर्ताओं, तिब्बतियों और हांगकांग सहित चीनी सरकार विरोधियों के नाम साझा करने के लिए संयुक्त राष्ट्र मानवाधिकार कार्यालय में होड़ मची हुई है। संयुक्त राष्ट्र उच्चायुक्त मानवाधिकार और एक मानवाधिकार वकील के कार्यालय में एक कर्मचारी एम्मा रेली ने बार बार आरोप लगाया है कि कार्यालय ने चीनी सरकार के साथ असंतुष्टों के नाम साझा किए हैं। चीनी अधिकारियों ने असंतुष्टों को चीन छोड़ने से रोकने के लिए संयुक्त राष्ट्र से मिले नामों का इस्तेमाल किया। जिनेवा के लिए रवाना होने से पहले संयुक्त राष्ट्र द्वारा पहचाने जाने वाले और चीन द्वारा कम से कम एक असंतुष्ट हिरासत में लिए गए। वहीं काओ शुनली की हिरासत में मृत्यु हो गई। यदि संयुक्त राष्ट्र में बीजिंग को शर्मिंदा करने की उम्मीद पहले से ही विदेश में थी, तो चीन ने संयुक्त राष्ट्र के व्हिसलब्लोअर एम्मा रेली के अनुसार अक्सर उस व्यक्ति के परिवार को धमकी दी या उसका अपहरण कर लिया और प्रताड़ित किया, जिससे पहले घोटाले का पर्दाफाश किया गया। उस शासन पर आलोचकों को जिनके नाम संयुक्त राष्ट्र द्वारा सौंपे गए थे, उनमें तिब्बत, हांगकांग और पश्चिमी चीन में इस्लामिक उइगर अल्पसंख्यक से संबंधित कार्यकर्ता शामिल थे, जिनमें से सभी चीन द्वारा विभिन्न कारणों से लक्षित किए जा रहे हैं। 2020 के फरवरी में अभ्यास का खुलासा करने और रोकने के प्रयास के लिए रैली द्वारा प्रतिरोध पर the epoch times ने इस घोटाले की सूचना दी। वहीं संयुक्त राष्ट्र में रैली का मामला चल रहा है, वो वहां कार्यरत रहती हैं लेकिन जांच के अधीन है। दुनिया भर के प्रमुख मानवाधिकार संगठनों ने असंतुष्टों को उनके परिवारों के जीवन को खतरे में डालने के लिए संयुक्त राष्ट्र के अभ्यास को धीमा कर दिया है। The epoch times की टिप्पणियों में रैली ने इसे आपराधिक के रूप में वर्णित किया है और यहां तक कि तर्क दिया है कि उसने संयुक्त राष्ट्र को नरसंहार और जटिलता बना दिया है। सालों तक यूएन ने इस बात के लिए इनकार किया कि उनके एजेंट चीन को असंतुष्टों के नाम उपलब्ध करा रहे थे। हालांकि अब यह स्पष्ट है कि संयुक्त राष्ट्र ने अपनी सदस्य सरकारों और घोटालों के आसपास के प्रेस को गुमराह किया है।
प्रश्न में एक विस्फोटक ईमेल को सितंबर 7, 2012 में भेजा गया था। जिनेवा में संयुक्त राष्ट्र में चीन के मिशन के एक राजनयिक से संयुक्त राष्ट्र मानवाधिकार परिषद में गवाही देने के लिए निर्धारित चीनी असंतुष्टों के बारे में जानकारी का अनुरोध किया। संयुक्त राष्ट्र के अधिकारी जिनके नाम को लीक ईमेल से हटा दिया गया था, उन्होंने पुष्टि की कि चीन की सूची में दो असंतुष्ट वास्तव में मान्यता प्राप्त थे और इनमें भाग लेने के लिए योजना बना रहे थे। ईसा विश्व उइघुर कांग्रेस का अध्यक्ष है, जो पश्चिमी चीन के झियांग क्षेत्र के उइगर आबादी की ओर से पैरवी करता है और जिसे चीन द्वारा बेरहमी से निशाना बनाया जा रहा है। वहीं दुनिया भर के कई आधिकारिक सूत्रों का कहना है कि शासन फिर से शिक्षा शिविरों में एक मिलियन से अधिक यूगर्स को पकड़ रहा है। The epoch times से के साथ बात करने वाले पूर्व बंदियों ने खुलासा किया है कि उनके साथ बलात्कार किया गया था और उन्हें साथ ही दुर्व्यवहार भी किया गया था। ईसा भी अप्रकाशित राष्ट्रीय और पीपल्स ऑर्गेनाइजेशन के उपाध्यक्ष के रूप में कार्य करते हैं, जो राष्ट्र और लोगों के समूह के लिए एक आवाज़ का प्रतिनिधित्व करते हैं, जो कि स्वयं के राज्य के प्रतिनिधित्व के बिना है। उस वर्ष के बाद शासन के प्रतिनिधिमंडल के अनुरोध पर संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा के मानवाधिकार परिषद के चैम्बर से ईशा को हटाने का प्रयास किया। हालाँकि रैली और केवल रैली ने हस्तक्षेप दिया और उसके निष्कासन को रोका है।
शुक्रवार को देश के व्यापारिक संगठनों सहित कई परिवहन संगठनों ने भारत बंद का ऐलान किया है। वहीं भारत बंद शुक्रवार सुबह छह बजे से शुरू हो चुका है और शाम आठ बजे तक लागू रहेगा। Confederation of all India traders के ने जीएसटी नियमों की समीक्षा की मांग करते हुए यह बंद बुलाया है। जानिए पूरी खबर।
आपको बता दें कि हाल ही में जीएसटी यानी goods and service tax act में किए गए संशोधन में ये संगठन विरोध कर रहा है। उनका कहना है कि ये संशोधन व्यापार के प्रतिकूल है। वहीं परिवहन संगठन बढ़ते पेट्रोल डीजल की कीमतों के खिलाफ प्रदर्शन करेंगे। इस बंद के तहत देश भर के बाजार बंद रहेंगे और कोई भी व्यापारिक गतिविधियाँ नहीं होगी। साथ ही देश के सभी राज्यों के अधिकतर व्यापारिक संगठन बंद में शामिल हो रहे हैं। जीएसटी के कठिन प्रावधानों में विरोध में गुरुवार को व्यापारियों के एक संगठन chamber of trade and industry ने एक वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग का आयोजन करके व्यापारियों की महापंचायत बुलाई, जिसमें दिल्ली की 240 बड़ी व्यापारिक संस्थाओं ने हिस्सा लिया। सीटीआई के चेयरमैन ब्रजेश गोयल और अध्यक्ष सुभाष खंडेलवाल ने बताया कि आज की मीटिंग में सभी ने सर्वसम्मति से ये निर्णय लिया है कि जीएसटी के काले कानूनों का विरोध जारी रहेगा, लेकिन दिल्ली बंद करना इनका समाधान नहीं है, इसलिए कल दिल्ली में समस्त बाजार और दुकानें खुली रहेंगी। उन्होंने कहा कि जीएसटी के मौजूदा स्वरूप ने कारोबारियों की बेचैनी बढ़ा दी है और जीएसटी में बहुत सारे नए नियम आ रहे हैं, जो कि व्यापारियों की दृष्टि से बहुत ही खतरनाक है।
सीटीआई ने केंद्रीय वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण को पत्र लिखा है, जिसमें महत्वपूर्ण बिंदुओं का जिक्र किया है और साथ ही वित्त मंत्री से व्यापारियों ने मिलने का भी वक्त मांगा है।
देश दुनिया की ऐसी ही खबरों को जानने के लिए देखते रहिए एस डब्ल्यू बी हिंदी। चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें। अगर आपने बेल आइकन नहीं दबाया है तो उसे जरूर दबाएं ताकि अगला नोटिफिकेशन आपको समय से आ जाए। देखते रहिए एस डब्ल्यू बी हिंदी। धन्यवाद।